Hello students, welcome again to Lectures Club. आज जो हम वीडियो रिकॉर्ड करने वाले हैं, जो लेक्चर रिकॉर्ड करने वाले हैं, वो जी set builder notation का। इससे पहले जो हमने वीडियो रिकॉर्ड की थी वो सेट थ्योरी के हवाले साथ हवाले से थी, जिसमें हमने देखा था कि सेट बेसिकली क्या होता है और सेट को किस तरह से लिखा जाता है और डिफरेंट किस्म के sets के हवाले से भी हमने डिस्कस किया था। अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखी तो ऊपर लिंक आपको आ जाएगा, यहाँ पर आप क्लिक करके वो वीडियो पहले देख सकते हैं। आज का टॉपिक है जी set builder notation, यानी कि सेट को लिखने का एक और तरीका है। दूसरे अल्फाज में कहूँगा कि कोड वर्ड्स की फॉर्म में हम सेट को किस तरह से लिख सकते हैं। और इसमें हम डिफरेंट एग्जांपल्स करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि अगर आप set builder notation में कोई सेट लिखा हुआ है तो वहाँ से हम सिंपल सेट को कैसे लिख सकते हैं और यानी कि उसके एलिमेंट्स की फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं। और अगर इसी तरह हमारे पास कोई सेट दिया हुआ है सिंपल एलिमेंट्स की फॉर्म में, तो वहाँ से हम set builder notation कैसे लिख सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर जो स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैं जिक्र कर रहा था कि set builder notation बेसिकली क्या है कि एक सेट को एक डिफरेंट अंदाज में, मुख्तलिफ अंदाज में लिखने का तरीका है, यानी कि कोड वर्ड्स की फॉर्म में लिखने का तरीका है। इसमें वो डिफरेंट symbols को भी यूज़ कर सकता है, मैथमेटिकल सिंबल्स को यूज़ करता है। जैसे यहाँ पर देखिए एप्सिलॉन जो है यूजुअली सेट थ्योरी के अंदर मेंबर के तौर पे यूज़ हो रहा है, ठीक है। इसी तरह कैपिटल आर यूज़ किया हुआ है, कैपिटल क्यू प्लस यूज़ किया हुआ है, कैपिटल ओ प्लस यूज़ किया हुआ है। तो हमने सेट थ्योरी में देखा था लास्ट लेक्चर में कि कुछ ऐसे यूज़फुल sets होते हैं जो कि discrete mathematics में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल में होते हैं, और मैंने वहाँ पर एम्फेसाइज भी किया था कि आपको इनको याद करना ज़रूरी है ताकि आपको इजीली जो है वो इस discrete mathematics के डिफरेंट जगहों पर जो वो यूज़ होंगे आपको आसानी होगी उसको समझने में। अब आप यहाँ पर देखें तो आपको तीन एग्जाम्पल्स यहाँ पे नज़र आ रही हैं, जिसमें पहले वाले जो एग्जाम्पल है क्यू प्लस एक सेट है जिसमें वो बताने की कोशिश कर रहा है कि x किसी सेट का हिस्सा है, आर कोई सेट है, क्योंकि हमें पता था कि सेट को बेशक कैपिटल लेटर से लिखते हैं। तो ये भी मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि एक सेट के अंदर एक और सेट भी हो सकता है, तो इसलिए सेट के अंदर एलिमेंट अगर कैपिटल में लिखे हुए हैं तो उसका मतलब है कि वो किसी सेट, कोई सेट है। तो इसका मतलब है कि x मेंबर है किसी सेट आर का। यहाँ पर आर जो है रियल नंबर्स है, ठीक है, मुझे पता चल गया है क्योंकि मुझे वो याद है कि रियल नंबर्स को कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते हैं सेट थ्योरी के अंदर। फिर वो आगे कहना चाह रहा है कि जनाब ये जो लाइन नज़र आ रही है, ठीक है जी, इसमें भी कुछ मतलब है, मैं आपको बताता हूँ कि वो बताना चाह रहा है कि जनाब इसके अंदर रियल नंबर्स हैं, और कौन से रियल नंबर्स हैं, पी ओवर क्यू वाले। पी ओवर क्यू क्या है, वो बताना चाह रहा है कि जनाब ये पॉजिटिव इंटीजर्स हैं कुछ पी एंड क्यू, यानी कि पी और क्यू कुछ पॉजिटिव इंटीजर्स हैं।
यानी कि अगर पी को क्यू पे डिवाइड करें तो जनाब हमारे पास कोई नंबर आएगा जो कि पॉजिटिव इंटीजर होगा, यानी कि इंटीजर वैल्यूज होंगी। तो यहाँ पर कुछ ऐसे रियल नंबर्स आएंगे जिनको हम डिवाइड कर सकते हैं, बटे की फॉर्म में लिख सकते हैं, यानी कि ऐसे नंबर्स हैं जो कि रैशनल नंबर्स हैं, ठीक है जी। और रैशनल नंबर्स कौन से होते हैं जी? जो कि किसी ना किसी पॉइंट पे जाके टर्मिनेट हो जाते हैं जब उनको हम डिवाइड करते हैं, यानी कि एक नंबर को दूसरे नंबर पे डिवाइड करें तो किसी ना किसी पॉइंट पे जाके वो टर्मिनेट हो जाएंगे। और ओवरऑल इसको देखें तो ये क्यू प्लस की बात कर रहा है, यानी कि पॉजिटिव रैशनल नंबर्स की बात कर रहा है। अब नीचे वाले दोनों sets पर आ जाएं तो नीचे वाले दोनों sets में आप देखें कि सेट ए में बताना चाह रहा है कि जनाब इस सेट के अंदर कोई एलिमेंट एक्स है, कौन सा एलिमेंट ऐसी है जी? पॉजिटिव इंटीजर्स हैं। कौन से जी? ओड पॉजिटिव इंटीजर्स हैं। यानी कि इस सेट को बेसिकली एक सेट है हमारे पास, उसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं कि सेट ए है, ठीक है जी। सेट ए में कौन से एलिमेंट्स हैं जी? ओड पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, ओड पॉजिटिव इंटीजर्स। तो हमें पता है कि पॉजिटिव इंटीजर्स जो हैं odd positive, odd number one से स्टार्ट होता है, ठीक है जी। इसके अंदर बताना चाह रहा है कि इसके अंदर वन है, थ्री है, फिर इसके अंदर फाइव शामिल है जी, और इसी तरह इसके अंदर सेवन भी इंक्लूड है, और इसके अंदर जो है वो नाइन भी इंक्लूड है। लेकिन लेसर देन टेन है तो टेन इसके अंदर इंक्लूड नहीं होगा, टेन वैसे भी इवन नंबर है, ऑड नंबर नहीं है। तो अब देखें कि इस सेट को उसने किस फॉर्म में लिखा है, इसी को set builder notation कहते हैं। अब इस एग्जांपल पर आ जाएं जी, तीसरी एग्जांपल में देखें तो आप यहाँ पर भी सेट ए है, वो कहता है जनाब एक्स जो है वो ओ पॉजिटिव। अब ओ पॉजिटिव क्या है? सेट थ्योरी में कैपिटल ओ को जी जनाब लिखते हैं हम ऑड नंबर्स को, तो यहाँ पे ओ प्लस का मतलब है कि पॉजिटिव ऑड नंबर्स हैं, ठीक है जी। और इसके अंदर भी ऐसे पॉजिटिव ऑड नंबर्स हैं जो कि लेसर देन हंड्रेड हैं। अब set builder notation का फ़ायदा यही है कि जब इतने ज़्यादा तादाद के अंदर एलिमेंट्स आ जाएंगे जिनको एक एक को स्पेसिफाई करना जो है मुश्किल है, तो हम सिंपल एक कोड वर्ड की लैंग्वेज में रीडर को बता देते हैं कि जनाब ये जिस सेट का मैं जिक्र कर रहा हूँ उस सेट के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स जो हैं वो शामिल हैं। अब इसको पढ़ना कैसे है, पढ़ने का अंदाज भी मैं आपको बता देता हूँ कि आप इसमें देख सकते हैं कि इतने हिस्से को हम पढ़ेंगे for all x belongs to odd numbers. अब फॉर ऑल एक्स भी पढ़ सकते हैं या आप सिंपल ये भी कह सकते हैं कि x is an element of O plus, इस सेट के अंदर x is an element of O plus यानी कि O plus positive odd numbers. और ये जो लाइन है जी इसको हम पढ़ेंगे वेयर एज, कुछ लोग इस लाइन की जगह पे कॉलन भी यूज करते हैं, आप कॉलन भी यूज कर सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। और इसको हम पढ़ेंगे x is lesser than hundred, ये हमें पता है कि लेसर देन का साइन है, यानी कि जिसकी तरफ ये क्लोज हो रहा था उसको लेसर देन पढ़ते हैं, जिस तरफ ओपन होता है वो ग्रेटर देन होता है। इसको हम इस तरह से भी पढ़ सकते हैं कि x जो है वो लेसर देन हंड्रेड है, या इसको पढ़ सकते हैं कि hundred is greater than x। तो अब इसमें कौन कौन से पॉजिटिव नंबर्स आ गए हैं, odd positive numbers, वन, थ्री, फाइव, सेवन, नाइन और अप टू ये नाइन्टी नाइन तक जाएंगे। अब इतने ज़्यादा पॉजिटिव और नंबर हैं जिसको इकट्ठा लिखना मुश्किल था, तो एक छोटे से कोड वर्ड का यूज़ करते हुए, डिफरेंट मैथमेटिकल सिंबल्स का यूज़ करते हुए उसने हमें बता दिया कि जनाब इस सेट ए के अंदर एक से लेके नाइन्टी नाइन तक के पॉजिटिव ऑड नंबर्स हैं। चलिए अब कुछ एग्जांपल्स करते हैं। तो फर्स्ट एग्जांपल में अगर आप देखें तो हमारे पास यहाँ पर एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन लिखा हुआ है सेट के अंदर, जिसको फाइव एक्स माइनस वन पढ़ेंगे, और इसमें वो बताता है कि हमें एक्स जो है वो बिलोंग्स टू इंटीजर्स है, यानी कि इस इक्वेशन में एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को हमने सॉल्व करना है जो कि फाइव एक्स माइनस वन है, और सॉल्व करने के बाद जो आंसर आएगा उसको हमने सेट में लिखना है, और एक्स की वैल्यू को हमने जेड से लिखना है, यानी कि इंटीजर्स नंबर। अब अगर आपको याद हो तो इंटीजर नंबर्स जो हैं वो हमें पता है कि उसमें एलिमेंट्स कौन कौन से शामिल है। एक तो ज़ीरो शामिल होता है, सिमिलरली प्लस वन शामिल होता है, फिर उसमें टू शामिल होता है, और इस तरह से ये चलते जाते हैं। और इसी तरह दूसरे एंड पर इसके अंदर माइनस वन शामिल है, सिमिलरली माइनस टू शामिल है, और ये इसी तरह इस तरफ भी चलते जाते हैं। अब हमने इस अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को सॉल्व करना है, जो x की वैल्यू हमने लेनी है वो इस z में से लेनी है। तो हम इसको सॉल्व करते हैं जी। तो फाइव, पहले हम लेट से कि x जगह पे ज़ीरो लगाते हैं और फिर माइनस वन करते हैं, तो ये हमारे पास पता है कि आंसर माइनस वन आएगा। तो इस सेट का जो पहला एलिमेंट है वो माइनस वन बन गया। सिमिलरली अब सेकंड एलिमेंट लेट से हम वन कंसीडर कर लेते हैं, फाइव इंटू वन माइनस वन, और अब हमारे पास हमें पता है कि फोर आंसर आएगा, तो हम इस यहाँ पे सेकंड एलिमेंट जो है ये फोर लिख देते हैं। सिमिलरली अगर हम इसको माइनस वन कंसीडर करें एक्स को, तो अब हमारे पास जो है वो क्या आंसर आता है, माइनस सिक्स आता है। तो थर्ड एलिमेंट जो है वो माइनस सिक्स बन जाएगा। इसी तरह से जो है वो हम बाकी एलिमेंट्स जो है वो इसके लिख सकते हैं। तो ये हमारा पहला सेट बन गया, यानी कि set builder notation से हमने लिस्ट कर लिया उन एलिमेंट्स को। अब आप देख सकते हैं कि एलिमेंट्स की तादाद इतनी ज़्यादा है कि वो इसको लिस्ट नहीं कर सकता था, इसलिए उसने set builder notation का यूज़ किया। सेकंड एग्जाम्पल आते हैं। सेकंड एग्जाम्पल में कहता है कि x जो है वो नेचुरल नंबर्स से बिलोंग करता है और x जो है वो माइनस टू से इक्वल है और ग्रेटर देन है और सेवन से लेसर देन है। तो आप एक मोमेंट के लिए इस वीडियो को पास करें और लिखें खुद से कि क्या एलिमेंट्स आ सकते हैं, फिर आप इसको प्ले करें वीडियो को और देखें कि क्या आपका सेट मेरे सेट से मैच करता है।
तो मेरे हिसाब से यहाँ पर जो एलिमेंट्स आएंगे वो जीरो से स्टार्ट होंगे, zero one two three four five six. अब हमें पता है कि हमने लास्ट लेक्चर में भी डिस्कस किया था कि नेचुरल नंबर जो है वो जीरो से स्टार्ट होते हैं, यानी कि जो बुक हम फॉलो कर रहे हैं उस बुक में नेचुरल नंबर जीरो से स्टार्ट हो रहे हैं, कुछ बुक्स में नहीं होता, ये मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अब मैंने माइनस टू को भी कंसिडर नहीं किया क्योंकि यहाँ पर क्लियर लिखा हुआ है कि माइनस टू से ग्रेटर देन है और इक्वल टू भी है एक्स जो है, तो मैंने इसलिए कंसिडर नहीं किया क्योंकि नेचुरल नंबर्स में ना माइनस वन आता है ना माइनस टू आता है, इस वजह से मैंने माइनस टू को भी स्किप किया, माइनस वन को भी स्किप किया और मैंने जीरो से स्टार्ट किया। तो zero one two three four five six ये मेरे पास इस सेट के लिए आ जाएगा। अब एग्जाम्पल नंबर थ्री करते हैं जी। तो एग्जाम्पल नंबर थ्री में अगर आप देखें तो यहाँ पर वो कहता है कि x belongs to real numbers और x जो है उसका अगर स्क्वायर लें तो वो नाइन के इक्वल आएगा, यानी कि ऐसे रियल नंबर्स हमने कंसीडर करने हैं इस पर्टिकुलर सेट के अंदर कि जिनका स्क्वायर लें तो वो नाइन के इक्वल आता है। अब हमें पता है कि रियल नंबर्स में जो है हमारे पास वो इंटीजर्स भी शामिल हैं, रैशनल इरेशनल नंबर सारे के सारे शामिल हैं। तो अगर हम यहाँ पर गौर करें कि अगर थ्री का स्क्वायर लें, थ्री एक रियल नंबर है तो थ्री का स्क्वायर लें तो वो हमें पता है कि वो नाइन के इक्वल आएगा। सिमिलरली अगर मैं माइनस थ्री जो कि एक और रियल नंबर है उसका अगर स्क्वायर लेता हूँ तो वो भी नाइन के इक्वल आएगा। तो इस सेट के अंदर एक एलिमेंट तो मेरे पास आ गया थ्री और एक एलिमेंट मेरे पास आ गया माइनस थ्री। अच्छा जी, इसके अलावा देखें कि अगर <clears throat> स्क्वायर रूट ऑफ नाइन जो है, जो कि एक रैशनल नंबर है, अगर मैं इसका भी स्क्वायर लेता हूँ तो ये किसके इक्वल आएगा, नाइन के इक्वल आएगा। ठीक है जी। सिमिलरली अगर मैं minus square root of nine का भी स्क्वायर लेता हूँ, ठीक है जी, तो वो भी नाइन के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने थ्री और माइनस थ्री को कंसिडर किया तो मैं रैशनल नंबर्स जो कि स्क्वायर रूट ऑफ नाइन है उसको भी कंसिडर करूंगा, क्योंकि स्क्वायर रूट ऑफ नाइन का स्क्वायर लूंगा तो वो नाइन के इक्वल आ जाएगा, क्योंकि अगर अकेला स्क्वायर रूट ऑफ नाइन लूंगा तो वो तो थ्री के इक्वल आएगा, जबकि मैं ऐसा नहीं कर रहा। मेरे पास जो सेट है उसके एलिमेंट्स तो हैं x का स्क्वायर इज इक्वल टू नाइन, तो मैं यहाँ पर x लूंगा रियल नंबर्स, तो मैंने x यहाँ पर अंडर रूट नाइन कंसिडर किया है। इसी तरह मैं माइनस अंडर रूट नाइन भी x को कंसिडर कर रहा हूँ और माइनस अंडर रूट नाइन का जब मैं स्क्वायर लूंगा तो वो भी नाइन के इक्वल आ जाएगा। तो ये तीनों के तीनों एलिमेंट्स जो हैं, सॉरी चारों के चारों एलिमेंट्स जो हैं वो इस सेट के अंदर जो है वो शामिल हो जाएंगे। चलिए अब एग्जाम्पल नंबर फोर की तरफ चलते हैं।
चौथी एग्जांपल में अगर आप देखें तो यहाँ पर वो लिख रहा है कि x belongs to real numbers और देन वो लिखता है कि x जो है वो square plus five x is equal to minus six. अगर आप गौर करें तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिखी हुई है, तो हम इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तरह सोल्व कर सकते हैं। वैसे तो अगर आप x को ढूंढने लगे तो आपको बड़ा टाइम लग सकता है कि कौन सा x होगा कि इसका स्क्वायर लें और फिर उसको फाइव के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड करें तो माइनस सिक्स के इक्वल हो, तो ये आपको ढूंढना पड़ेगा। तो हो सकता है कि ये ट्रिकी भी हो, ये इक्वेशन हो सकता है आसान हो, लेकिन कोई मुश्किल भी आ सकती है। तो आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तरह सॉल्व कर लें, यानी कि यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ इसको x square plus five x, ठीक है जी, plus six is equal to zero. तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब इसको सॉल्व करें तो आई गेस के इसका जो बनेगा फैक्टर्स बनेंगे वो x प्लस टू बन जाएगा एक फैक्टर, और एक जो है वो x प्लस थ्री इसका फैक्टर बन जाएगा। यानी कि ये दो x की ऐसी वैल्यूज आ जाएंगी जिनको अगर हम इनका स्क्वायर लें और इनको मल्टीप्लाई करें फाइव के साथ is equal to minus six आ जाएगा। तो इस सेट के अंदर जो एलिमेंट्स शामिल हो जाएंगे वो आ जाएगा, एक तो माइनस टू शामिल हो जाएगा और एक एलिमेंट जो है वो माइनस थ्री जो है वो इसके अंदर शामिल हो जाएगा। चलिए जी अब और कुछ और एग्जांपल्स करते हैं जी, जहाँ से हम देखेंगे कि अगर हमारे पास लिस्ट की फॉर्म में एलिमेंट्स, यानी कि इस फॉर्म में लिखा हो, इस फॉर्म में लिखा हो या इस फॉर्म में लिखा हो, तो हम उसको set builder notation में कैसे लिख सकते हैं। अच्छा जी, इन तीन एग्जांपल्स के अंदर हम जो है वो जो sets हमारे पास लिस्ट की फॉर्म में लिखे हुए हैं, यानी कि ऐसे sets जिनके एलिमेंट्स को हमने लिस्ट किया हुआ लिखा हुआ है, उनको अगर हमने set builder notation में रिप्रेजेंट करना है तो हम किस तरह से कर सकते हैं। तो अगर सबसे पहला हम चलिए एग्जाम्पल नंबर टू पहले करते हैं, ये ज़्यादा आसान है, फिर हम एग्जाम्पल नंबर वन और थ्री पर जाते हैं। तो एग्जाम्पल अगर टू को आप देखें तो यहाँ पर जो एलिमेंट्स को लिस्ट किया हुआ है वो three four five six seven and eight पे किया हुआ। अब आपको पता है कि ये एलिमेंट्स किस में शामिल हैं। अगर आप रिकॉल करें उन यूजफुल sets को जो जिसको मैंने लेक्चर नंबर वन में बताया, तो ये नेचुरल नंबर्स में भी आते हैं ये वाले एलिमेंट्स, ठीक है जी, और ये एलिमेंट्स जो हैं वो इंटीजर्स में भी आते हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स के अंदर आते हैं, और ये रियल नंबर्स में भी आते हैं, सही है, रियल नंबर्स में भी आते हैं। अब <clears throat> हमने इनका इस्तेमाल कैसे करना है, अब गौर करें कि रियल नंबर्स में हम इनको रिप्रेजेंट क्यों नहीं कर सकते, मैं आगे जाके बताता हूँ। तो मैं यूज़ करूंगा नेचुरल नंबर्स को या जेड को भी कर सकते हैं, तो मैं फिलहाल नेचुरल नंबर्स को यूज़ करता हूँ। अब मुझे पता है कि अगर ये नेचुरल नंबर्स हैं तो जनाब ये थ्री से स्टार्ट हो रहे हैं और एट तक जा रहे हैं। तो मैं इस सेट को कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ कि इस सेट के अंदर जो है कोई एलिमेंट x है, ठीक है जी, जो कि मेंबर है नेचुरल नंबर्स का, ठीक है जी, x is an element of natural number. फिर मैं फिर मैं वेयर एज लिखूंगा, ठीक है जी। वेयर एज मैं लिख सकता हूँ, मुझे पता है कि x जो है वो थ्री से स्टार्ट हो रहा है और सेवन सॉरी एट के ऊपर जाके वो एंड हो रहा है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि x जो है वो ग्रेटर देन और इक्वल टू है थ्री के और लेसर देन और इक्वल टू है एट के, ठीक है जी। तो ये देखें कि मैंने इसको set builder notation में कैसे लिख दिया। मैं इस n की जगह पे z प्लस भी लिख सकता हूँ, एक ही बात है। अब मैं r क्यों नहीं लिख सकता? R का इशू ये है कि रियल नंबर्स जो हैं, अगर मैं थ्री और फोर के दरमियान में भी काउंट करूं तो थ्री और फोर के दरमियान में रियल नंबर्स अनलिमिटेड होते हैं, क्योंकि हमें पता है कि थ्री पॉइंट वन भी होगा, थ्री पॉइंट वन वन भी होगा, थ्री पॉइंट वन टू भी हो सकता है, थ्री पॉइंट वन टू टू भी हो सकता है, थ्री पॉइंट वन टू थ्री भी हो सकता है, थ्री पॉइंट वन टू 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 भी हो सकता है। तो ये बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। तो आ, हमें यहाँ पर उसने थ्री फोर फाइव सिक्स, हमें नहीं पता थ्री और फोर के दौरान में कोई एलिमेंट है या नहीं, लेकिन हमें यहाँ पे नजर आ रहा है कि थ्री फोर फाइव सिक्स या तो इंटीजर्स हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, या वो नेचुरल नंबर्स हैं। तो हम रियल नंबर का रिस्क नहीं ले सकते यहाँ पर। तो अब यहाँ पर n या z प्लस यूज़ कर सकते हैं और हम z भी यूज़ कर सकते हैं। Z प्लस ना भी यूज़ करें तो z भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन चूंकि हमने यहाँ पर रेंज बता दी है कि थ्री से जनाब वो स्टार्ट हो रहे हैं और आठ तक जा रहे हैं, तो आप यहाँ पे नेचुरल नंबर भी यूज़ कर सकते हैं, आप z प्लस भी यूज़ कर, कर सकते हैं जो कि पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, आप z भी यूज़ कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। इसके अलावा आप इसी सेट को एक और तरीके से भी लिख सकते हैं कि मैं इसमें थोड़ी सी चेंजेस करता हूँ। चले मैं इस बार जो है वो z लिख देता हूँ, तो मैं कहूँगा x is an element या x belongs to z, ठीक है जी, वेयर एज लगाता हूँ मैं। उसके बाद मैं लिखता हूँ जनाब के अब मैंने इसको रेंज स्पेसिफाई कर देनी है कि जो जनाब मैंने वो लेने हैं वो टू से बड़े वाले एक्स लेने हैं, यानी कि ऐसे एलिमेंट्स लेने हैं टू से बड़े हों और नौ से छोटे हों, नाइन से छोटे हों। तो मैं इस तरह भी लिख सकता हूँ। तो ये आपकी मर्जी है कि आप क्या लिख सकते हैं, दोनों का मतलब एक ही है। अब आ जाए आप एग्जाम्पल नंबर वन के ऊपर। अगर आप एग्जाम्पल नंबर वन को देखें तो इसमें वो कहता है ज़ीरो के बाद थ्री है, देन सिक्स है, देन नाइन है, देन ट्वेल्व है। अब आप गौर करें तो ये एक सीक्वेंस या रिकर्सिव रिलेशन का जिक्र कर रहा है, यानी कि ज़ीरो के बाद थ्री ऐड करें तो थ्री आएगा, फिर थ्री में ऐड करें सिक्स आएगा, सिक्स को थ्री ऐड करें तो नाइन आएगा और फिर ट्वेल्व आएगा। तो अब ज़ाहिर बात है कि मुझे इसको किसी ना किसी सीक्वेंस की फॉर्म में या रिकर्सिव रिलेशन की फॉर्म में लिखना पड़ेगा। तो मैं इसको कुछ इस तरह से भी लिख सकता हूँ।
मैं यहाँ से थोड़ा सा इरेज कर लूँ। तो आप वीडियो को पॉज करो, एक बार आप भी लिखें और देखें कि आप उसको किस तरह से लिखते हैं। तो मैं इसको कुछ इस तरह से लिखता हूँ कि मैं कहता हूँ जनाब कि x जो है वो <clears throat> नेचुरल नंबर से बिलोंग कर रहा है, ठीक है जी, x belongs to natural numbers, ठीक है जी। और मैं कहता हूँ कि जनाब ये जो है वो थ्री एक्स है, ठीक है जी। और मैं ये भी लिख देता हूँ, <clears throat> मेंशन कर देता हूँ, एक और कॉलन लगा दूंगा या कोमा लगा दूंगा, कोई बात नहीं। मैं कोमा लगा के कहता हूँ कि जनाब x जो है वो आपने लेना है लेसर देन फाइव, ठीक है जी। अब आप गौर करें कि मैंने क्या किया। मैंने कहा है कि x जो है वो एक नेचुरल नंबर है। नेचुरल नंबर कहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं? जीरो से स्टार्ट हो रहे हैं, फिर वन टू थ्री जा रहा है। फिर मैंने आगे लिखा थ्री एक्स, यानी कि जो नेचुरल नंबर है वो थ्री से मल्टीप्लाई हो रहा है। तो अगर मैं इसको थ्री को जीरो से मल्टीप्लाई करूं तो जीरो आ जाएगा। अगर मैं थ्री को वन से मल्टीप्लाई करूं तो मेरे पास थ्री आ जाएगा। अगर मैं थ्री को टू से मल्टीप्लाई करूं तो सिक्स आ जाएगा। थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करूं तो नाइन आ जाएगा, और थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करूं तो ट्वेल्व आ जाएगा। अगर मैं थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करता हूं तो फिफ्टीन आएगा। फिफ्टीन इस सेट का पार्ट नहीं है, इसलिए मैंने इसको लेसर देन फाइव लिखा है। तो यहाँ पे आप ये भी लिख सकते हैं कि x is lesser than equal to four, ये आपके ऊपर है। तो देखें कि मैंने इसका एक रिकर्सिव रिलेशन भी लिख दिया कि ये जनाब x जो है थ्री से मल्टीप्लाई हो रहा है। मैंने x को बता भी दिया कि वो नेचुरल नंबर्स में से है, ठीक है जी। और x जो है वो लेसर देन फाइव है, यानी कि x को आपने फाइव से बड़ा नहीं लेना। अब आ जाए अब लास्ट, तो लास्ट में भी आप गौर करें तो ये एक रिकर्सिव रिलेशन ही बन रहा है, one two four eight sixteen thirty two sixty four. तो आप वीडियो को एक मोमेंट के लिए पॉज करें और खुद से पहले लिखें कि आप इसको किस तरह का रिकर्सिव रिलेशन लिखते हैं, और फिर आप मेरी वीडियो पर आएँ। तो मैं यहाँ पर इसको लिखता हूँ। मेरे हिसाब से ये जो बनेगा वो बनेगा जनाब, मैं कहता हूँ जी x जो है, मैं फिर इसको नेचुरल नंबर ही कंसीडर कर लेता हूँ, ठीक है जी। Basically natural numbers non negative integers ही होते हैं, यानी कि ऐसे इंटीजर्स जो नेगेटिव नहीं होते, उसमें जीरो भी शामिल होता है। तो ये नॉन नेगेटिव इंटीजर लेता हूँ मैं, ठीक है जी। और मैं कहता हूँ कि जनाब ये जो two raise to the power उसका रिकर्सिव रिलेशन है, ठीक है जी। और मैं ये भी लिख देता हूँ कि जनाब जो, अ, मेरे ख्याल से तो ये काफ़ी हो जाएगा, और लिखने की ज़रूरत नहीं है। उसकी रीज़न ये है कि ये ख़त्म नहीं हो रहा, ये चलता जा रहा है। तो इसको हम यहीं पे, अ, क्लोज कर देते हैं। बेशक आप इसको, अ, इजी नहीं है तो वेयर एज की जगह पे आप जो है वो कोलन भी दो यूज़ कर सकते हैं, जिस तरह कि हमने इससे पिछली स्लाइड में किए थे। तो आप यहाँ पे दो कोलन यानी कि कोलन यूज़ कर लें और इसको क्लोज कर लें। अब देखें कि अगर मैं नेचुरल नंबर्स लेता हूँ तो टू की पावर अगर मैं ज़ीरो लूँगा तो डेफिनेटली वो वन के इक्वल आ जाएगा। सिमिलरली अगर मैं टू की पावर वन लेता हूँ, क्योंकि एक्स को मैंने नेचुरल नंबर में से लेना है, तो टू की पावर अगर मैं वन लेता हूँ तो वो टू के इक्वल आ जाएगा। इस तरह मैं टू की पावर अगर टू लेता हूँ तो वो फोर के इक्वल आ जाएगा, और टू की पावर थ्री लेता हूँ तो एट के इक्वल आ जाएगा, और चलते चलते ये सीक्वेंस जो है वो चलता जाएगा। आई होप कि आपको आज का लेक्चर जो है वो पसंद आया होगा और आपको set builder notation जो है वो जो है वो मुकम्मल समझ आ गया होगा। फिर भी कोई इशू है तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आपने इस वीडियो को लाइक भी करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोस पे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और दूसरे स्टूडेंट्स जो discrete स्ट्रक्चर्स पढ़ रहे हैं आपके क्लास फेलोस, आपने उसके उनके साथ भी ये वीडियो शेयर करनी है। अल्लाह हाफिज़।